Hello friends, in this video we will discuss about Swaraj Party 1923। Swaraj party का गठन कब किया गया? 1923 में। इसका गठन क्यों किया गया हम इसके बारे में जान लेते हैं पहले। तो देखिए, लास्ट वीडियो में हमने क्या पढ़ा था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कब स्टार्ट किया गया था? 1920 में। ये mahatma gandhi जी के द्वारा बहुत बड़े वर्ल्ड वाइड लेवल पर स्टार्ट किया गया था। इसका टाइम पीरियड रखा गया था 1920 से लेकर 1924 तक। लेकिन 1922 में ही एक चोरा चोरी नामक इंसिडेंट होता है। जो चोरा चोरी है ये गोरखपुर यूपी में पड़ता है। यहाँ पर क्या होता है, जो पीजेंट्स होते हैं, किसान होते हैं, ये पुलिस चौकी में आग लगा देते हैं, जिसमें 22 पुलिसकर्मी होते हैं, उनकी डेथ हो जाती है। इस इंसिडेंट से mahatma gandhi बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, उनको बहुत ज़्यादा शौक लगता है, जिससे वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस लेने की घोषणा कर देते हैं। इससे क्या होता है, जब वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस लेने की घोषणा कर देते हैं तो जो गांधी जी के कलीग्स होते हैं, मतलब जो उनके साथ इस आंदोलन में भाग ले रहे थे, वो इनसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं। तो कौन होते हैं वो? मोतीलाल नेहरू, CR दास वगैरह होते हैं, जिन्होंने लॉ ऑफिसेज को बाइकआउट किया था। तो वो क्योंकि वो ये कह रहे थे कि आप नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को बंद मत करो, लेकिन mahatma gandhi ji non cooperation movement को वापस ले लेते हैं, जिससे ये सब बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं और गांधी जी और इनके कलीग्स के बीच में बहुत ज़्यादा सीवियर क्रिटिसिज्म पैदा हो जाता है, जिससे ये जो मोतीलाल नेहरू, CR दास होते हैं और NC Kelkar होते हैं, ये अपनी एक अलग से पार्टी बनाते हैं, जिस पार्टी का नाम दिया जाता है swaraj party. तो ऐसे ऐसे ये swaraj party का गठन किया जाता है। तो चलिए swaraj party के बारे में पढ़ लेते हैं। Gandhi ji's decision to call off the agitation cause frustration among masses. जब गांधी जी ने डिसाइड किया कॉल ऑफ करना नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को, इससे क्या होता है, उन सब के बीच में बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन पैदा हो जाती है। His decision came in for severe criticism from his colleagues, और उनके कलीग्स के बीच में सीवियर क्रिटिसिज्म पैदा हो जाता है। कौन कौन होते हैं जो? Motilal Nehru, CR Das and NC Kelkar, who organise the Swaraj party. ये तीनों मिलकर swaraj party को ऑर्गेनाइज करते हैं। लेकिन swaraj party के जो हेड होते हैं वो कौन होते हैं? CR दास। तो कौन होते हैं? CR Das. The foundations of the Swaraj Party were laid on January 1, 1923. ये swaraj party की फाउंडेशन कब की जाती है? 1 जनवरी 1923 को, as the Congress Khilafat Swaraj Party. किस नाम से? Congress Khilafat Swaraj Party. It proposed then an alternative programme of diverting the movement from widespread civil disobedience programme to restrictive one which would encourage its member to enter into legislative councils.
तो ये क्या प्रपोज करते हैं, जो swaraj party के जो ये मेंबर होते हैं, ये लोगों को ये बोलते हैं, इसलिए एनकरेज करते हैं कि तुम लेजिस्लेटिव काउंसिल के ना मेंबर बन जाओ, जिससे वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सके और उसके अगेंस्ट, मतलब जो ब्रिटिशर्स होते हैं, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट इलेक्शंस लड़के वो ब्रिटिशर्स को सामने अपनी डिमांड्स रख सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए इन्होंने लोगों को लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बनने के लिए एनकरेज किया। तो देखिए ये लेजिस्लेटिव काउंसिल क्या चीज़ है। ठीक है, तो आपको याद होगा establish under Montagu Chelmsford reforms of 1919। Montagu Chelmsford reforms आए थे 1919 में, जिसमें डायआर्की सिस्टम को लागू किया गया था। डायआर्की सिस्टम में क्या होता है, जो राज्य की राज्य परिषद होती है और जो केंद्रीय परिषद होती है, दोनों को उनके काम डिवाइड कर दिए जाती हैं। ठीक है, तो इससे क्या, इसमें ही क्या हुआ कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उसकी स्थापना की गई थी, उसको बनाया गया था, फॉर्म किया गया था। कब किया गया था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स में। By contesting elections in order to rack the legislature from within and to use moral pressure to compel the authority to concede to the popular demand for self government. और जिससे वो इन इलेक्शंस के द्वारा वो क्या कर सकते हैं, अपनी पॉपुलर डिमांड रख सकते हैं, किसकी? सेल्फ गवर्नमेंट की, कि हमारी खुद की भी गवर्नमेंट हो। In the election held in 1923, जब इलेक्शन होते हैं 1923 में, the Swaraj party captured 45 of the 145 seats. Swaraj party को 45 सीटें मिलती है। टोटल कितनी सीटें थी? 145 सीट। तो 145 में से उनको 45 सीट मिलती है। इन प्रोविंशियल इलेक्शंस, और जो प्रोविंशियल इलेक्शन होते हैं, प्रांतीय इलेक्शंस होते हैं, दे सिक्योर्ड फ्यू सीट्स, उनको कुछ ही सीटें मिलती हैं। But in the central province, लेकिन जब सेंट्रल प्रोविंस के इलेक्शंस होते हैं, they secured a clear majority. तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि जो swaraj party थी उसको टोटल क्लियर मेजोरिटी कौन से इलेक्शंस में मिली और कुछ सीटें कौन से इलेक्शन में मिली। तो क्लियर मेजोरिटी मिली थी सेंटर के प्रोविंस, सेंट्रल प्रोविंसेस के इलेक्शंस में, और थोड़ी सीटें किस में मिली थी? प्रोविंशियल इलेक्शंस में। ठीक है, in Bengal the Swaraj party was the largest party, और बंगाल में जो swaraj party है वो बहुत बड़ी पार्टी बनकर सामने आती है। They followed the policy of undiluted opposition. तो ये कौन सी पॉलिसी को फॉलो करते हैं? अनडाइल्यूटेड अपोजिशन की। The Swarajist demanded the release all the political prisoners, provincial autonomy, repealing of the Repressive laws imposed by the government. तो ये जो स्वराजिस्ट होते हैं ये ब्रिटिशर्स के सामने, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट होती है उसके सामने क्या डिमांड रखते हैं कि हमारे जितने भी पॉलिटिकल सत्याग्रही हैं जो भी जेल में हैं उन सबको छोड़ दो, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दो हमें, repealing of the repressive law, जितने भी रिप्रेसिव लॉ लगाए हैं ना imposed by the government, government ने उन सबको रिपील कर दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए। However after the death of C R Das in 1925, लेकिन 1925 में क्या होता है, CR दास की डेथ हो जाती है। They drifted towards a policy of cooperation with the government. इससे क्या होता है, जो ये पार्टी होती है ये ब्रोकअप हो जाती है। This led to dissension and the party broke up in 1926, और 1926 में ही ये पार्टी टूट जाती है। इसके बाद देखिए आता है Simon commission 1927। Simon commission 1927 आता है। देखिए इसमें क्या होता है, जब 1919 में ये चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए थे, इसमें जो ब्रिटिशर्स ने इंडियंस को कुछ दे दिए थे काम, ये इन्होंने ये कहा था कि हर 10 साल में एक कमीशन आएगा जो इनके कामों की जांच करेगा। तो ये कमीशन आता है 1927 1927 में, लेकिन इसका सब जो इंडियंस होते हैं वो इसका अपोज करते हैं, इसके अगेंस्ट होते हैं। क्यों अपोज करते हैं हम एक बार पढ़ लेते हैं इसको। देखिए, the activities of the Swaraj Party had induced the British government to review the working of the diarchy system introduced by the Montagu Chelmsford reforms of 1919। देखिए हमने बताया कि जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स लाए गए थे 1919 में, उसमें कौन सा सिस्टम आया था, डायआर्की, जिसमें जो गवर्नमेंट के काम थे उनको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। तो इसी का चेक करने के लिए, इसी की एक्टिविटीज़ को चेक करने के लिए, जो activities of the Swaraj party, कि भाई swaraj party की जो एक्टिविटी है उनको चेक करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये simon commission भेजा था। And report as to what extent a representative government could be introduced in India. और ये कहा था कि अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करो, क्या इंडिया में इनकी गवर्नमेंट लाई जा सकती है या नहीं। तो क्या हुआ, the British government appointed the Simon Commission in November 1927। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट होती है वो simon commission को अपॉइंट करती है नवंबर 1927 में। All members of this commission were Europeans whites. जो इस कमीशन में कितने टोटल मेंबर थे, 7 मेंबर थे, और सभी मेंबर यूरोपियंस थे, वाइट्स थे, गोरे लोग थे। तो इससे क्या होता है, जो इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स थे ना, वो इंसल्टेड फील करते हैं कि सारे के सारे ही simon commission के जितने भी मेंबर हैं वो सब यूरोपियंस हैं, तो ये इंडियंस की चीज़ों को कैसे इंडियंस की चीज़ों की कैसे रिव्यू कर सकते हैं, इसलिए। And decided to boycott the commission, और उन्होंने डिसाइड किया कि हम इस कमीशन का बायकॉट करेंगे। Wherever the commission went there were cries of Simon go back. और जैसे ही ये simon commission इंडिया में आया, ये इंडिया में कब आया? 1928 में। नवंबर 1927 में इसको अपॉइंट किया गया था और इंडिया में कब आया था? 1928 में। तो जैसे ही ये कमीशन इंडिया में आया तो इंडियंस ने साइमन गो बैक का नारा दिया कि साइमन वापस जाओ, साइमन वापस जाओ। It was while leading a demonstration against the Simon Commission in Lahore. और लाहौर में भी इसके अगेंस्ट डेमोन्स्ट्रेट किया जा रहा था। तो क्या हुआ वहाँ पर लाला लाजपत राय, आपने पढ़ा ही होगा कि लाला लाजपत राय की लाठियाँ मार मार कर उनकी हत्या कर दी गई थी। That a fatal lathi blow was dealt to Lala Lajpat Rai. इससे क्या हुआ, ये simon commission का अपोज कर रहे थे, तो जो लाला लाजपत राय हैं वो भी उनमें से एक थे, उन पर बहुत सारी लाठियां बरसाई गई जिससे उनकी डेथ हो गई थी। It was his death Bhagat Singh and his comrades, जब उनकी डेथ हो गई तो उसका बदला लेने के लिए भगत सिंह और उनके कॉमरेड्स ने साथ मिलकर वर सीकिंग टू एवेंज, बदला लेने के लिए when they killed a white police official, और उन्होंने एक वाइट पुलिस ऑफिशियल को मार दिया। कौन थे वो? सांडर्स। कहते हैं सांडर्स की हत्या कर दी दिसंबर 1928 में, दिसंबर 1928 में सांडर्स की हत्या कर दी। किसने? भगत सिंह ने। ठीक है, तो देखिए इसमें क्या हुआ था, भगत सिंह को अरेस्ट कर लिया गया था और उनको फांसी दे दी गई थी। ठीक है, तो ऐसे simon commission का अपोज किया गया था। इसके बाद आती है Nehru committee report. Nehru committee report 1928 में बनाई जाती है। The committee was set up under the chairmanship of Motilal Nehru. तो इसके चेयरमैन कौन होते हैं? Motilal Nehru. To determine the principles of the constitution before actually drafting it. तो इसका क्या करते हैं कि ये अपना ना कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए कोई मतलब इसको हम ऐसे ऐसे बनाएंगे, ये एक अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं, जिससे देखिए क्या होता है, the chief architects of the report were, जो चीफ आर्किटेक्ट होते हैं वो कौन होते हैं? मोतीलाल नेहरू एंड तेज बहादुर सप्रू। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है, Motilal Nehru and Tej Bahadur Sapru. The recommendation evoked a lively debate concerning the goal of Indian dominion status और कंप्लीट इंडिपेंडेंस। तो जो ये रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं उसमें किसकी? इंडियन डोमिनियन स्टेटस की डिमांड की जाती है और कंप्लीट इंडिपेंडेंस की। ठीक है, इसके बाद देखिए आता है 14 पॉइंट्स ऑफ जिन्ना 9 मार्च 1929। तो देखिए इसमें क्या होता है, गांधी जी होते हैं जो अपने नेहरू जी अपनी रिपोर्ट में क्या डिमांड करते हैं, नेहरू कमेटी रिपोर्ट में डोमिनियन स्टेटस की। लेकिन जो मोहम्मद अली जिन्ना होते हैं ना, वो इससे खुश नहीं होते हैं नेहरू रिपोर्ट से। तो ये क्या करते हैं, ये अपना एक अलग से डिमांड लिस्ट देते हैं जिसको 14 पॉइंट्स ऑफ जिन्ना बोलते हैं। तो ये मोहम्मद अली जिन्ना कौन थे? ये जो मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? 1906 में, उसके लीडर थे। तो Jinnah the leader of Muslim League did not accept the Nehru report. Muslim League के जो लीडर थे जिन्ना, उन्होंने नेहरू रिपोर्ट को एक्सेप्ट नहीं किया। Jinnah thereafter drew up a list of demand. ये अपनी एक अलग से डिमांड्स की लिस्ट देते हैं जिसको 14 पॉइंट्स ऑफ जिन्ना बोला जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है लाहौर सेशन, दिसंबर 1929। दिसंबर 1929 में एक लाहौर सेशन होता है। At its annual session held in Lahore in December 1929 under the presidentship of Jawaharlal Nehru. इसके प्रेसिडेंट कौन होते हैं इस सेशन के? Jawaharlal Nehru. The Indian National Congress passed a resolution declaring Purna Swaraj. तो इसमें जो इंडियन नेशनल कांग्रेस होती है ये एक रिजोल्यूशन पास करती है, किसका? पूर्ण स्वराज का, मतलब कंप्लीट इंडिपेंडेंस का। To be the goal of national movement, के जो भी हम नेशनल मूवमेंट करेंगे उसका गोल क्या होगा? पूर्ण स्वराज प्राप्त करना, कंप्लीट इंडिपेंडेंस को प्राप्त करना। ऑन दिसंबर 31, 1929, 31 दिसंबर 1929 को क्या होता है? The newly adopted tricolour flag was unfurled and January 26 was fixed as the Independence Day. तो जो 31 दिसंबर 1929 को क्या किया जाता है, हमारा एक नया ट्राई कलर फ्लैग, तीन कलरों का जो हमारा झंडा होता है उसको अनफर्ल्ड किया जाता है, लहराया जाता है। एंड जनवरी 26 को फिक्स कर दिया जाता है कि ये हमारा इंडिपेंडेंस डे है, which was to be celebrated every year. इसलिए ही तो हम हर साल इंडिपेंडेंस डे 26 जनवरी को मनाते हैं। Pleading to the people not to submit to British rule any longer, जो कहता है, जो ये बताता है कि जो पीपल है not to submit to British rule any longer, कि अब ब्रिटिशर्स की गवर्नमेंट नहीं रहेगी लंबे टाइम तक, ठीक है। तो 31 दिसंबर 1929 को ट्राई कलर को अडॉप्ट किया जाता है और 26 जनवरी को इंडिपेंडेंस डे के रूप में फिक्स कर दिया जाता है। नेक्स्ट आता है दांडी मार्च या सॉल्ट सत्याग्रह। दांडी मार्च को ही सॉल्ट सत्याग्रह भी कहते हैं, जो कब लागू किया जाता है, कब स्टार्ट होता है ये? 1930 को। ये डेट है जो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। To achieve the goal of complete independence.
कौन सा गोल अचीव करने के लिए? कंप्लीट इंडिपेंडेंस का, पूर्ण स्वराज। Gandhi launched another civil disobedience movement. Gandhi ji एक दूसरा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च करते हैं along with 28 followers, 78 followers sorry. तो कितने? 78 फॉलोअर्स के साथ। तो टोटल dandi march में कितने पर्सन थे? 79 गांधी जी को मिलाकर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है गांधी जी को मिलाकर कितने फॉलोअर थे या गांधी जी के अलावा कितने और फॉलोअर थे। Gandhi started his famous march. 78 followers के साथ गांधी जी ने अपना ये जो फेमस मार्च था इसको स्टार्ट किया। कहाँ से? From Sabarmati Ashram on March 12, 1930, 12 March 1930 को। For the small village Dandi, small village Dandi से इन्होंने अपना ये जो मार्च है ये शुरू किया। Navsari district to break the salt law. क्यों स्टार्ट किया था ये? ब्रेक जो सॉल्ट लॉ था इसको तोड़ने के लिए। Gandhi covered a distance of 240 miles in 24 days. जो गांधी जी थे इन्होंने 240 मील का रास्ता तय किया 24 दिन में, मार्च 12 से लेकर अप्रैल 5 तक। On reaching the sea shore on April 6, और ये जो सी शोर में कहाँ पर कब पहुँचे? 6 अप्रैल को। He broke the salt law, और यहाँ पर इन्होंने पहुंचकर नमक बनाकर सॉल्ट जो ला था उसको तोड़ दिया। By picking up salt from the sea shore, sea shore से जो सॉल्ट बनाकर इस सॉल्ट लॉ को तोड़ दिया था। By picking a handful of salt, मतलब पूरी मुट्ठी भर नमक उठाकर Gandhi ji inaugurated the civil disobedience movement. Gandhi ji ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को इनॉग्रेट किया था। A movement that was to remain unsuppressed in the history of the Indian national movement for the country wide mass participation in unleashed. तो ये जो नेशनल मूवमेंट था ये बहुत बड़े वर्ल्ड वाइड लेवल पर किया गया था, जिसमें लगभग पूरे इंडिया ने भाग लिया था, ठीक है। तो the movement became so powerful, जो ये मूवमेंट था बहुत पावरफुल था, that it sparked off patriotism even among the Indian soldiers in the army. Even जो इंडियन सोल्जर्स थे आर्मी में उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। The Garhwal soldier refuse to fire on the people at Peshawar. जो गढ़वाल के जो सोल्जर थे उन्होंने लोगों के ऊपर फायर करना रिफ्यूज़ कर दिया, कहाँ पर? पेशावर में। Gandhi ji was arrested on May 5, 1930। 5 मई 1930 को गांधी जी अरेस्ट हो गए। This was followed by another round of boycott of foreign goods. तो ये किससे किसके किया, क्यों किया गया? इसमें भी बाइकॉट किया गया फॉरेन गुड्स का। And it took the shape of a nation wide civil disobedience movement. और इसने ना, इस मूवमेंट ने पूरे नेशन वाइड का रूप ले लिया, nation wide civil disobedience movement in which ladies also participated.
जिसमें लेडीज़ ने भी पार्टिसिपेट किया। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ऐसा कौन सा मूवमेंट है जिसमें महिलाओं ने भी पार्टिसिपेट किया था? तो किसमें किया था? dandi march में या सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। तो इसमें सबसे कौन सी जो महिला थी जिसने पार्टिसिपेट किया था? सरोजनी नायडू। कौन थी? सरोजनी नायडू। ये याद रखने की बात है कि कौन सी महिला ने इसमें सबसे पहले पार्टिसिपेट किया था? सरोजनी नायडू ने। Soon thereafter followed repressive measures such as mass arrest, lathi charge, police firing etcetera. इसके बाद क्या हुआ? लाठी चार्ज किए गए, पुलिस फायरिंग की गई, बहुत सारे ऐसे ब्रिटिशर्स के द्वारा काम किए गए। About 1 lakh people went in jail. लगभग 1 लाख जो लोग थे वो जेल में डाल दिए गए। तो देखिए इससे क्या हुआ, जो ये नेशनल मूवमेंट था ये पूरे इंडिया में फैल गया और इसमें महिलाओं ने बहुत ज़्यादा लेवल पर भाग लिया था। इसके बाद हमारे आ जाते हैं the first round table conference. देखिए हमारी 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है, तो इन सब के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।